हता है हम हो गयेते यांद गुरुद्वारा जाने के लिए और चले चलते गुरुद्वारा आप्र देख देखते के कैसा है बट उस से पहले में डूपटा ले रहे तिहो क्योंकि आपको तो पटाई होगा किसी भी गुरुद्वारे में जाओ तो इसमेंasminecissant 그건 không कर दो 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 आने वाले एक बौदे पार्टी में एक छोटी बच्ची की बौदे पार्टी में उसका नाम एरा है and I think इस साल वो दो साल उसके complete हो जा लेगा अभी मैं उसके लिए gift पैप करूँगी तो आप देख सकते हैं यहां पर मैं रैप लेके तयार हूँ और मैं करूँगी gift pack so यह है हमारा gift जिसको मुझे पैप करना है and साथ ही साथ मैंने एक cute सा अब लिखा है and मैंने सोचा कि you know कुछ अपनी तरफ से कुछ अच्छा सा मुझे बहुत अच्छा लगता है अगर ऐसे छोटे-छोटे कोई you know notes या कुछ ऐसा अपनी से personalized कुछ बना के दे तो मुझे काफी अच्छा लगता तो मैंने सोचा कि मैं अपनी तरफ से एक छोटा सा personalized you know notes बना के दूँ तो I hope उनको पसंद है let's see यहां मैं फटा-फट अपने gift को wrap कर लेती हूँ so guys मेरी packing complete होगी है यहां पर अपना नाम लिखने बस बाकी है so होगे है मेरे शाम के चाई का time और मैं अपना चाई जैसे मैंने आपको वोला था कि मुझे बहुत अच्छा लगता है यह time मैं पूरे दिन इस time का wait करती हूँ और साथ ही साथ हम इसके साथ यह biscuit खाते है यह biscuit यहां पर मिलता है इसका नाम मुझे exactly नहीं पता है बट यह इस चाही के साथ इतना ज्यादा टेस्टी लगता है कि आपको addiction हो सकता है इसका तो पर फिर भी खाओ क्योंकि बहुत ही ज्यादा मज़े का होता है तो मैं इसको इ सो यह वीडियो मैंने तब शूट किया था जब वैलेंटाइन स्टे था तो हम आगे अपने वैलेंटाइन स्टे बनाने के लिए यहां Amsterdam में एक बहुत ही famous museum है that is upside down तो अगर आप Amsterdam में तो यहां जरूर आना और यह देखे अंदर घुस्ते के साथ ही इसका कितना ही vibrant और कितन famous क्यू है अभी कुछ जादा ही आइक हो रखा है इस museum का तो यह यहां की entrance है जो कि बहुत ही cute है तो चली चलते और देखते हैं अंदर क्या है और अंदर जाते के साथ यह देखे यहां पर एक rotating platform है जो कि बहुत ही amazing था तो मुझे तो बड़ा मज़ा आ रहा था लेकिन अभास के लिए ज़रा सा scary था यह अब यहां यहां एंट्री के साथ आप देख सकते हो कि everything is ulta यहां पर तो maybe that's why इसका नाम upside down museum है तो यहां पर अगर आने का प्लान कर रहे हो तो यहां पर आप आने का प्लान कर रहे हो तो आई उट्ट कि आप जरूर आना क्योंकि यहां पर एक बहुत ही different और अलग experience रहेगा आपके लिए और यहां पर आप देख सकते कि यहां पर कितनी सारी अंदर घुस्टे के साथ activities है यहां पर और सामने में मुझे कुछ ball activity दिख रहा है जो कि बहुत ही amazing लग रहा है तो यहां तो मैं पक्का ट्राइ करूँगी बट उससे पहले मैं explore करूँगी कि इस museum में और कौन कौन सी activities है हमारे लिए यहां अभाज तो आते के साथ start हो गया but I have to shoot तो पहले मैं shoot करूँगी उसके बाद मैं भी इन सारे activities को full मजा लूँगी यह वो ball activity है जिसके बारे में मैं आपको बता रही थी और आप देख सकते कि यह कितना ही amazing है हमने यहां पर बहुत time maximum time spend हमने इस चेगे पर किया और यह बहुत ही जादा मज़े का था बहुत ही जादा मज़ेदार था बिल्कुल ही आपका childhood आप वापस से enjoy कर सकते हो तो यहां पर तो मैं आपको पका suggest करूँगी कि आप पका न मैं डर रही थी यहां कूते वक्त but still बहुत ही जादा मज़ा आया एक बार हम comfortable हो गे तो हमें बहु जादा मज़ा है यहां पर और एक चीज़ जो मुझे यहां सबसे जादा जबर्दस्त लगी वह यह पिंक वाडरोब सेटप है उनका तो एक पूरे रूम में उन्होंने यह सेटप कर रखा है जिसमें उन्होंने बहुत डिफरेंट फंकी ड्रेसेज लगा रहे हैं आप इन ड्रेसेज को पहन के पिक्चर्स भी क्लिक करवा सकते हैं तो चले चलते अब इसके नेक्स सेटप पे और देखते कि वहां पे इन्होंने क्या कर रखा है क्या थीम है एक्चली थीम इस अपसाइड डाउन बट उन्होंने वहां पे बिल्कुल ही डिफरेंट सेटप कर रखा तो अंदर घुस्ते के साथ मुझे यहां पे एक उल्टा सा बाथटब दिख रहा है जो कि बहुत ही अच्छा लग रहा है और इनका एक पूरा डिसको थीम इन्होंने बना रखा है जिसका थीम इस अपसाइड डाउन तो पूरा को पूरा डिसको ही उल्टा है और सबसे मज जस्ट जा करके वहां पर अपना स्कान करो अपने पिक्चर्स लो और वह आपको आपके एमेल अकाउंट पर मिल जाएगा और आई थिंक अब यह ओवर हो गया है तो अब बाहर निकलते हैं अब बाहरा वैले टाइन से आगे बढ़ाते हैं और चलते किसी रेस्टारंट में और त्यारा है दिनर करने के लिए हमने चूज किया था आज यह तुलसी इंडियन रेस्टारंट क्योंकि आज इंडियन खाने का बहुत ही जादा मनता तो यहां मैं और आभास आ गया है और वेट कर रहे हैं अपने starter का और उससे पहले आगी हमारी ड्रिंक तो अभास ने mango लसी मंगाया था और मैंने ये mocktail मंगाया था जिसका taste वाज गुड और साथी साथ यहां हमारे Starters भी आ गया तो Starters में हमने मंगाया था Chicken Tikka जब भी हम किसी इंडिन रेसटरांट जाते है तो हम Make Sure करते है कि हम Chicken Tikka जरूर खाएं क्योंकि हमें बहुत पसंद है और दूसरा हमारा था Chicken Malai Kofta type कुछ था यहाँ पर हमारा मेन डिनर भी आ गया है मीन मेन्य आ गया हमारा जिसमें हमने चिकन का वे is उडिक इंडर然后 को बहुत दिने के कुलियों होग में